Ahilyabai Holkar को भारतीय इतिहास में एक प्रोमिनेंट फिगर के तौर पर देखा जाता है। हाल ही में उनकी 298वीं जयंती का आयोजन किया गया और इस जयंती के अवसर पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि राज्य में जो Ahmednagar मौजूद है उसका नाम बदलकर उनके नाम पर रखा जाएगा। यानी कि अब राज्य में मौजूद Ahmednagar को Ahilyanagar के नाम से जाना जाएगा। आज इस वीडियो में हम इसी पूरे विषय पर विस्तार से बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिर Ahmednagar को उसका नाम किस तरह से मिला, रानी Ahilyabai Holkar कौन थी, इन तमाम बिंदुओं को समझने का प्रयास करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम Ahmednagar के इतिहास की बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Ahmednagar को अपना ये नाम किस तरह से मिला। इसके अलावा रानी Ahilyabai Holkar कौन थी और उनका प्रशासन किस तरह का था। इसके अलावा मंदिरों के निर्माण में, मंदिरों के जीर्णोद्धार में उनकी जो भूमिका मानी जाती है वो किस तरह की थी, उस पर भी बात करेंगे और अंत में एक सवाल पर भी बात करेंगे। सवाल जो होगा वो प्रीलिम्स का होने वाला है। इसके अलावा ये जो पूरा विषय है मुख्य तौर पर सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक से जुड़ा हुआ है और आप इसे भारतीय इतिहास और महत्वपूर्ण व्यक्तित्व जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले Ahmednagar के बारे में कुछ बुनियादी बातों को जानने की कोशिश करते हैं। तो Ahmednagar जो क्षेत्र है वो मुख्य तौर पर महाराष्ट्र के पश्चिमी हिस्से में पड़ता है। महाराष्ट्र के पश्चिमी हिस्से में पड़ने वाले इस क्षेत्र का जो इतिहास है वो बहुत ज़्यादा पुराना माना जाता है। इसका जो पहला जिक्र है वो हमें तकरीबन 240 ईसा पूर्व के आसपास देखने को मिलता है और इसका जो संबंध रहा था वो हमें कई साम्राज्यों से देखने को मिलता है। जैसे प्राचीन काल की बात करें तो प्राचीन काल में इसका संबंध मौर्य सम्राट अशोक से था। इसके अलावा मध्यकाल की बात करें तो मध्यकाल में भी बहुत सारे ऐसे साम्राज्य रहते हैं जैसे कि राष्ट्रकूट वंश हो गया, पश्चिमी चालुक्य वंश हो गया। इसके अलावा दिल्ली सल्तनत से भी इसका संबंध माना जाता है। अंत में जो था ये दिल्ली सल्तनत के अधीन रहा। लेकिन हम सभी जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत से जो पूरा क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा दूर है। तो ऐसे में इसका जो नियंत्रण है, यहाँ पर दिल्ली सल्तनत का जो नियंत्रण था वो पूरी तरह से अप्रत्यक्ष था, इनडायरेक्ट था, यानी यहाँ पर सम्राट की प्रत्यक्ष नजर नहीं रहती थी। तो जाहिर तौर पर यहाँ का, यहाँ पर जो विद्रोह का खतरा था वो सबसे ज्यादा था और यही खतरा आगे सही भी साबित हुआ। आगे दिल्ली सल्तनत के एक सूबेदार थे जिनका नाम था अलाउद्दीन हसन गंगू। अलाउद्दीन हसन गंगू ने यहाँ पर दिल्ली सल्तनत की सेना को हरा दिया और वहां पर एक नए साम्राज्य की स्थापना की, जिस साम्राज्य को आज हम बहमनी साम्राज्य के नाम से जानते हैं। और ये जो बहमनी साम्राज्य था ये मुख्य तौर पर दक्कन के क्षेत्र में काम कर रहा था।
बहमनी साम्राज्य स्थापित हो गया। इसके कुछ सालों बाद जो बहमनी साम्राज्य था वो धीरे धीरे पांच स्वतंत्र क्षेत्रों में विभाजित हो गया, जिसमें से एक क्षेत्र था निजाम शाही और चार अन्य क्षेत्र थे गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर और बरार। अब ये जो निजाम शाही वाला स्वतंत्र क्षेत्र था, इसी क्षेत्र को आगे चलकर Ahmednagar का नाम मिलता है, लेकिन वो किस तरह से मिलता है उसकी भी एक अलग कहानी है। दरअसल ये कहानी शुरू होती है 1486 से, जब Ahmednagar और ये जो पूरी इक्वेशन थी, बहमनी साम्राज्य था, वहां पर एक नया चेहरा देखने को मिलता है। ये नया व्यक्ति था मलिक अहमद निजाम शाह। अब जो मलिक अहमद निजाम शाह था वो 1486 के आसपास बहमनी सल्तनत के प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त किया जाता है। लेकिन बहमनी तो कुछ ही समय बाद बहमनी सल्तनत के जो सम्राट थे उन्हें ये पता चलता है कि प्रधानमंत्री उन्हें सत्ता से हटाना चाहते हैं और उनके खिलाफ साजिश रच रहे हैं। ऐसे में सम्राट प्रधानमंत्री को मारने की कोशिश करते हैं और दोनों के बीच युद्ध होता है। और ये युद्ध जो था वो उन्नीस सौ चौदह सौ नब्बे के आसपास हुआ था। और इस युद्ध में जो मुख्य तौर पर अहमद निजाम शाह की सेना थी वो बहमनी साम्राज्य की सेना को हरा देती है और इस तरह से हमें एक नया शासन देखने को मिलता है। और इस नए शासन की स्थापना के चार साल बाद यानी कि चौदह सौ चौरानवे में जो मलिक अहमद थे ये मुख्य तौर पर सीना नदी के किनारे पर एक नए नगर की स्थापना करते हैं। ये जो नया नगर था ये उसी जगह पर बनाया जाता है जहां पर बहमनी से जो सल्तनत की सेना थी वो सेना हारी थी, और इसी नगर को आज हम Ahmednagar के नाम से जानते हैं। तो मुख्य तौर पर Ahmednagar को जो उसका नाम मिला है वो मलिक अहमद निजाम शाह के नाम पर मिला है। तो ये तो उसके नाम की बात हुई। इसके अलावा ये जो पूरा साम्राज्य था, जो Ahmednagar था, इस Ahmednagar का जिक्र हमें पंडित नेहरू द्वारा लिखी गई किताब द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में भी देखने को मिलता है। तो ये तो इस पूरे साम्राज्य की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और ये जानते हैं कि Ahilyabai Holkar कौन थी, इनके बारे में कुछ चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं। तो Ahilyabai Holkar का जो जन्म हुआ था वो Ahmednagar के चोंडी नाम के गांव में हुआ था। इनके जो पिता थे वो गांव के प्रधान थे, तो जाहिर तौर पर उनकी रसूख बहुत ज़्यादा थी। लेकिन इनके पिता अपने समय से कुछ ज़्यादा ही प्रोग्रेसिव थे। वो चाहते थे कि उनकी बेटी पढ़ाई करे, उनकी बेटी शिक्षा प्राप्त करे, जो कि उस समय के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक एक बेहतर प्रैक्टिस नहीं हुआ करती थी। लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपनी बेटी यानी कि अहिल्याबाई Ahilyabai Holkar को पढ़ाया और इसी का परिणाम रहा कि वो आगे चलकर उन्होंने इतनी ज़्यादा सफलता प्राप्त की। इस संबंध में दरअसल एक कहानी ये सुनाई जाती है कि एक बार Ahilyabai Holkar एक मंदिर में पूजा कर रही थी। उस वक्त उनकी जो उम्र थी वो तकरीबन आठ वर्ष के आसपास थी। तो इसी पूजा के दौरान पेशवा बाजीराव जो थे उनकी सेना के कमांडर थे जिनका नाम था मल्हार राव। उन्होंने Ahilyabai Holkar को देखा और वो उनकी प्रतिभा और उनके संस्कारों से इतने ज़्यादा प्रभावित हुए कि उन्होंने अपने बेटे यानी कि खांडे राव से उनका विवाह करने का प्रस्ताव पेश कर दिया।
इसके बाद दोनों का विवाह भी हो गया और इस तरह से जो अहिल्याबाई थी वो एक शाही परिवार में चली गई। लेकिन ये जो पूरी इक्वेशन थी बहुत लंबे समय तक नहीं चल सकी। कुछ ही समय बाद सत्रह सौ चौवन के आसपास ये जो खांडेराव थे ये भरतपुर के राजा के खिलाफ एक युद्ध में हिस्सा ले रहे थे और इसी युद्ध में इनकी मृत्यु हो जाती है। अब इस मृत्यु के बाद मालवा पर किसी का नियंत्रण, मालवा पर जो राजा थे मालवा के, उनकी मृत्यु हो जाती है, खांडेराव की मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर जो शासन स्थापित होता है वो Ahilyabai Holkar का होता है, यानी कि वो मालवा पर नियंत्रण करती हैं, उन, उसका शासन संभालती हैं। और इस शासन में उनका, उनकी जो मदद की थी वो उनके फादर इन लॉ ने की थी, जिनका नाम था मल्हार राव। तो अपने फादर इन लॉ की सहायता से उन्होंने मालवा के प्रशासनिक और सैन्य रणनीतियों में बहुत ज़्यादा उत्कृष्टता हासिल कर ली थी। इसके अलावा जब उनके ससुर की मृत्यु हो जाती है, फादर इन लॉ की मृत्यु हो जाती है, यानी कि मल्हार राव की मृत्यु हो जाती है और उनके बेटे की भी मृत्यु हो जाती है, तो इसके बाद वो उस समय के जो पेशवा थे उन्हें एक पत्र लिखती हैं, जिस पत्र में वो पेशवा से कहती हैं कि आप मालवा पर नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं और वहाँ की जो सेना है वो पेशवा की मदद करेगी, पेशवा की सहायता करेगी। तो ये तो रानी Ahilyabai Holkar की बात हुई कि वो किस तरह से अहिल्याबाई से रानी अहिल्याबाई किस तरह से बनती हैं, ये उसकी बात हुई, उनके इतिहास की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर उनका प्रशासन किस तरह का था और मंदिरों के निर्माण में उनकी किस तरह की भूमिका रही। तो हमने पहले ही बात की थी कि इस पूरे साम्राज्य का जिक्र हमें द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में भी देखने को मिलता है। उसी किताब में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जिक्र किया है कि होलकर का जो शासन था वो तकरीबन 30 वर्षों के आसपास चला। इन 30 वर्षों में 1765 से सत्रह सौ पिचानवे की अवधि शामिल है और इस पूरी अवधि को पंडित नेहरू ने अपनी किताब में Ahmednagar के प्रशासन के लिए एक स्वर्णिम युग के तौर पर पेश किया है, एक गोल्डन एरा के तौर पर पेश किया है। उन्होंने अपनी किताब में बताया है कि इस दौरान राज्य में बहुत ज़्यादा बेहतर व्यवस्था हुआ करती थी, बहुत बेहतर सरकार हुआ करती थी और राज्य में जो संगठनात्मक ढांचा था, जो ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क था, वो भी काफ़ी बेहतर ढंग से काम करता था। और यही वजह थी कि उस पूरे साम्राज्य की जो प्रजा थी वो रानी Ahilyabai Holkar को बहुत ज़्यादा पसंद किया करती थी। ये उनके प्रशासन की बात हुई। इसके अलावा भारत में जब भी मंदिरों के जीर्णोद्धार की बात आती है, उनके रिस्टोरेशन की बात आती है, तो उसमें रानी Ahilyabai Holkar का नाम सबसे प्रमुखता से लिया जाता है, क्योंकि उन्होंने भारत के बहुत सारे हिंदू मंदिरों का रिकंस्ट्रक्शन कराया था, उनका जीर्णोद्धार कराया था। इसमें मुख्य तौर पर सोमनाथ मंदिर शामिल है गुजरात का। इसके अलावा काशी का जो वाराणसी का मंदिर है, काशी विश्वनाथ मंदिर, ये भी इसका जीर्णोद्धार भी रानी Ahilyabai Holkar ने कराया था। इसके अलावा कई दूसरे से बहुत सारे मंदिर हैं, जैसे कि ओमकारेश्वर मंदिर हो गया और इस तरह के बहुत सारे मंदिर हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि उन्होंने कई स्थानों पर जो यात्री होते हैं, उन यात्रियों के आराम करने के लिए भी जगहों का निर्माण किया था और इस तरह के बहुत सारे पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया। और इसी वजह से भारतीय इतिहास में रानी Ahilyabai Holkar को इतना विशेष महत्व दिया जाता है। तो ये तो इस पूरे विषय की बात हुई। हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने जो डिसीजन लिया है उस डिसीजन की कई लोग आलोचना भी कर रहे हैं। उन लोगों का कहना है कि इस पूरे डिसीजन के माध्यम से राज्य सरकार केवल ज़रूरी मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश कर रही है। राज्य में बहुत सारे ज़रूरी ज़रूरी मुद्दे मौजूद हैं, लोगों के पास खाने को नहीं है, लोगों के पास कपड़े कपड़ों की व्यवस्था नहीं है, लोगों के पास घर नहीं है, लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद सरकार केवल नाम बदलने पर ध्यान दे रही है। क्या यही एक बेहतर व्यवस्था है? इसको लेकर सवाल पूछे जा रहे हैं। तो ये तो इस पूरे विषय की बात हुई। अब अंत में एक सवाल की भी बात कर लेते हैं। सवाल जो है वो प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। आज का हमारा सवाल है कि Ahilyabai Holkar, मल्हार राव, खांडे राव आदि का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मराठा साम्राज्य, ऑप्शन बी मुगल साम्राज्य, ऑप्शन सी चोल साम्राज्य या फिर ऑप्शन डी बहमनी साम्राज्य। तो आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन बिंदुओं पर बात की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी और आप जानते हैं टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा। तो ग्रुप से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।